नीतीश कैबिनेट में जिन नए चेहरों को शामिल किया गया है, उनमें बहुजन समाज पार्टी छोड़कर आने वाले मोहम्मद जमा खान को JDU ने अपने कोटे से मंत्री बनाया है। मोहम्मद जमा खान चैनपुर विधानसभा सीट से चुनकर आए हैं और JDU के नज़दीक आने के बाद यह संकेत मिल गए थे कि वह मंत्री पद के ऑफर के साथ जनता दल यूनाइटेड का दामन थाम लेंगे। उल्लेखनीय है कि जमा खान पिछले नीतीश सरकार में मंत्री रहे ब्रजकिशोर बिंद को हराकर पहली बार विधायक बने हैं। छात्र जीवन से ही राजनीति में सक्रिय जमा खान 2015 में पिछले चुनाव भी जीतते जीतते मात्र चार सौ उनसठ वोट से हार गए थे। पिछली बार भी वे बसपा से ही उम्मीदवार थे। इस बार उन्होंने ब्रजकिशोर को बीस हजार मतों से हराकर न सिर्फ अपना हिसाब बराबर किया, बल्कि पाला बदलकर अब मंत्री भी बनने वाले हैं। उल्लेखनीय कि चैनपुर विधानसभा क्षेत्र लगातार दूसरी बार नीतीश मंत्रिमंडल में कैमूर का प्रतिनिधित्व करेगा। हालांकि मोहम्मद जमा खान को लेकर जो जानकारी सामने आई है वह चौंकाने वाली है। कैबिनेट में दागियों के शामिल होने पर nitish kumar खुद बेहद गंभीर रहे हैं। कैबिनेट में स्वच्छ छवि वाले चेहरों को ही शामिल करने की परंपरा उन्होंने बरकरार रखी है, लेकिन मोहम्मद जमा खान के ऊपर कई आपराधिक मामले दर्ज हैं। कई मामलों में कोर्ट ने उनके खिलाफ संज्ञान में ले रखा है। खुद विधानसभा चुनाव में जमा खान की तरफ से जो शपथ पत्र दिया गया उसके मुताबिक उनके खिलाफ आईपीसी की धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ तेईस, तीन सौ चौबीस, तीन सौ सात के तहत मामले दर्ज हैं। हत्या की कोशिश जैसा 307 का गंभीर मुकदमा उनके ऊपर है। साथ ही साथ आर्म्स एक्ट के मामले में उनके खिलाफ संज्ञान भी लिया जा चुका है। जमा खान खुद अपनी एफिडेविट में इसकी चर्चा की है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।